इस कहानी की शुरुआत में हमें बहुत सारी बट को दिखाया जाता है जो एक लेड़ी की वज़े से बिखरे कुकिस को खाने के लिए आई थी तब ही वाँ पर रोबोट नाम का चीड़ा आकर सब योग एता है कि मुझे अपने बच्चे के लिए थोड़ा कुकिस लेकर जान है तब उसे रास्ते में बगुलों का जुन मिलता है जो अपने बच्चों की अच्छी पढ़ाई के लिए मीटिंग कर रहे थे लेकिन रोबोट गलती से क्लावडिस नाम के बगुले को पानी में गिरा देता है जो बगुलों के जुन का लीडर था रोबोट अपने गोसले में पहुंच जाता है जो एक इस्टेचू के उपर बना था जहां पर हो उसकी वाइफ और उसके बच्चे रीचर्ड से मिलता है क्योंकि जल्दी रीचर्ड अंडे से बाहर आने वाला था तब ही रीचर्ड अंडे को चोंच मार कर बहार निकलने कोशिश कर रहा होता है जि इसकी वाज़े से वह उस तरफ जाती है तो देखती है कि चिडिया के गोशले के अंदर पत्ते के नीचे एक अंडा रखा हुआ है जिसे फोड कर चिडिया का बच्चा बहार निकलता है जिसका नाम रीचर्ड होता है तब यह उसे खाने के लिए कुकिस देती है क्योंकि र अरोरा को पता था कि रीचर्ड के पेरेंट्स को जंगली बेंजर ने माट दिया है तब ही रीचर्ड उसे अपनी मौम समझकर उसे चिपक जाता है इसलिए ना चाहते हुए भी अरोरा पत्तों से टोगरी बना कर उसे अपने साल ले कर जाती है क्योंकि उसे पता था क्यों बिना फेमेली के जिन्दा नहीं बच पाएगा रिचर्ड बहुत खुश होता है अरोरा अपने घर पर पहुंच जाती है जहाँ पर उसका बेटा मेक्स खाने के लिए मचली का इंदजार कर रहा था तब ही वहाँ पर उसका बदी क्लावडी जाकर उन्हें कहता है कि आज एक वज़े से मेरी बेजईती हो गई क्योंकि उसकी वज़े से में पानी में घिर गया था और उन्हें के लिए टोगडी को खोलता है लेकिन उसके अंदर रिचर्ड को देखकर नीचे गिर जाता है और अरोरा पर गुसा करता है क्योंकि रिचर्ड उसके साथ मस्तिकर रहा नहीं थे इसलिए मैं उसे अपने साथ लेकर आ गई जिस पर क्लावडीज कहता है कि तुम्हें इसे वापस छोड़ कर आना होगा क्योंकि हमारे साथ नहीं रह सकता तो अरोरा उसे समझाती है कि अगर यह सब हमारे मेक्स के साथ हुआ होता तो हम क्या करते जिसें लोगों को पता नहीं चलना चाहिए क्योंकि इससे मेरी बहुत बेच जती होगी फिरा में दिखाया जाता है कि मेक्स अपने साथ रिचर्ट को लेकर उड़ रहा होता है जिसे वह दोनों साथ में मस्ती करते हुए बहुत खुश थे औरोरा मेक्स को मशली पकड़ने के इससे सभी बहुत खुश होते हैं और रात के वक्त रिचर्ट भी बगलों की तरह सोना सीख जाता है फिर अगले दिन हम देखते हैं कि मेक्स और रिचर्ट साथ में उड़ रहे होते हैं लेकिन मेक्स के मना करने के बाद भी रिचर्ट आसमान की उचाये पर उन्हें जाते हैं और रोरा रिचर्ट को अपने बेटे मेस की तरह प्यार करती थी जिसकी वज़े से हो बहुत उधास हो जाती है क्योंकि पसजड़ का मोसम इस्टार्ट होने की वज़े से कल सभी बगुले अफ्रीका जाने वाले थे इसलिए हो क्लावडी से कहती है कि मैं रिचर् पर नहीं उड़ पाएगा इसलिए हमें उसे यही छोड़ कर जाना होगा और तुम बहुत अच्छी मां हो क्योंकि तुमने रिचर्ट के लिए वो सब कुछ किया जो इसकी असली मां को करना चाहिए था तब ही में 100 रिचर्ट वहां आ जाते हैं तो क्लावडी से कहता है कि जब हमारे चलने का समय हो चुका है जिसके लिए आज मीटिंग का आयोजन क्या गया है जिसमें रिचर्ट को छोड़कर सभी को चलना है इसलिए हो सभी रिचर्ट को वहीं छोड़कर चले जाते हैं जिससे रिचर्ट बहुत उधास हो जाता है क्योंकि हो कभी अकिला नहीं हैं बगुलों के बीच में गिर जाता है और सभी बगुले उसे देखकर अरोरा को मॉम कह रहा था जिसकी वज़े से सभी बगुले उनका मचा कुडाते हैं इसलिए क्लाओइज रिचर्ड इस लिए कि वो भी एक भगुला है तब यो अरोरा रिचर्ट को अपने साथ लेकर जाती है ताकि वो रिचर्ट को उसका घर दिखा सके क्योंकि अब उसको सच्चाई बताने का सही वक्त आ गया था अरोरा उसे बताती है कि तुम मुझे इस चीड़ा के घुसले में मिले थे और तुम् कि तुम सिफ चीड़ा के बच्चे हो जिस पर रिचर्ट उने कहता कि मैं अभी छोटा हूँ जिसकी वज्जे से मेरे पंक ओचो छोटी है लेकिन बड़ा होने के बाद मैं भी आपकी तरही ताकत वर बनूँगा यह कहकर रिचर्ट अपनी फुल ताकत से उड़ता हुआ ब अगर हम रिचर्ट को पने साल ले गए तो तेजवा होने की वज़े से उसकी जान जा सकती है जिससे मेक्स बहुत उधास हो जाता है तब यहां रिचर्ट आकर बताता है कि मैं आप सभी से पहले अफरीका पहुंच जाओंगा फिरो सभी सो जाते हैं क्योंकि कल उने अफरी अफरीका जाने के लिए निकल जाते हैं तब यहां बारिश होना शुरू हो जाती है जिससे रिचर्ट उटकर अपने मॉम डेट को डूंडता है और अपने पेरेंट्स के पीछे जाने कोशिश करता है लेकिन मौसम ज़्यादा खराब होने की वज़े से वह नीचे गिरकर बेहोश हो जाता है तब युसे ओलगा नाम की उल्लू होश में लेकर आती है जो एक इमेजिनेशन दोस्ते बाते करती थी रिचर्ट उसे देखकर डर जाता है जिससे उचिपने कोशिश करता है मगर वो एक अच्छी उल्लू थी जिसकी वज़े से वो दोनों दोस्त बन ज आते हैं रिचर्ट उसे बताता है कि मैं अफ्रीका जाना चाहता हूं क्योंकि मेरी फेमिली यहां से माइगरेट करके अफ्रीका जा रही है और मैं चोटा बगुला हूं जिसकी वज़े से वो मुझे अपने साथ लेकर नहीं गए और उसकी अजीब हरकतों की वज़े से ओल उसे बचा कर भागती है लेकिन चमगादर उनका पीछा नहीं छोड़ते इसलिए उल्गा उन्हें घरों की लाइट्स के पास लेकर जाती है जिस्यों दोनों बहुत खुश होते हैं रिचार्ड उल्गा से कहता है कि मुझे तुम्हारी मदद की जरुत है क्योंकि तुम रात म अच्छी तरीके से देख सकती हो इसलिए तुम्हें सुबह तक मुझे रास्ता दिखाना होगा ताइकि मैं जल्दी ही अपने परेंट्स के पास पहुंच जाओं तब ही ओल्गा अपने इमेजिनेशन फ्रेंड की वजह से उसकी मदद करने के लिए त्यार हो जाती है इसलि में दिखाया जाता है कि रिचर्ड और ओल्गा एक ट्रक में सो रहे थे क्योंकि रिचर्ड को रास्ते में नीदा गई थी जिसने वह दोनों फ्रांस में पहुंच जाते हैं तब उन्हें वहां पर चीडिया के बच्चे मिलते हैं जो रिचर्ड को खाने के लिए दाने देत जाते हैं तब ही ओल्गा एक कस्टेमर से बर्गर चीन कर खा जाती है क्योंकि उसे बहुत भूग लगी थी जिससे रिचर्ड उसे नाराज होकर कुछ कभूतरों से मिलता है जो बिचली की मदद से ओनलाइन होकर सभी कंट्री के पक्षों से कॉंटेक्ट में रहते थे तब भी ओल्गा वहां कर खुद भी उन कभूतरों के साथ ओल्लाइन हो जाती है क्योंकि और रिचर्ड की मदद करना चाहती थी तो रिचर्ड कभूतर से बगले के जुन के बारे में जानने कोशिश करता है जिससे कभूतर उनकी इन्फॉर्मेशन ओल्गा को ट्रांसफर कर दे साकी से रिमोन की मदद से टीवी में सौंग चालू कर देता है क्योंकि कीकी का संद्रेमो फेस्टिवल में सौंग आने का सपना था जिससे कीकी बहुत खुश होता है मगर ओनर वापस आकर टीवी को बंद कर देता है जिससे हो काफी उदास हो जाता है और वो पिंजरे से ब बोलता है कि मुझे भी शो में सोंगाने के लिए गेबरालटा शहर जाना है इसके लिए मुझे जल्दी पिंजरे से बहां निकलना होगा क्योंकि गेबरालटा शहर की ट्रेन जा रही है तो उसे पिंजरे से बहां निकाल देते हैं क्योंकि रिचर्ड भी उसके साथ जाकर अंदर जाते हैं लेकिन रिचाड़ और ओल्गा को लगता है क्यों गेवरालटा शेयर की ट्रेन में जा रहे हैं वाई हमें बगलों के जुन को दिखा जाता है जा क्लाउड़ीज मौसम खराब होने पर भी तेजी से अपने जुन को साथ में लेकर उड़ रहे थे क्योंकि उन पर उड़ते हैं ताकि ठड़ से बस सके वाई रिचाड़ अपने दोस्तों को अपने साथ हुई कटनाओं के बारे में बताता है तो अलगा भी उन्हें बताती है कि जब मैं छोटी थी तब सभी फेमिली मेंबर मुझसे नफरत करते थे क्योंकि मैं बहुत मोटी थी जिसकी कीकी उसका मज़ा खुडाता है क्योंकि ओलेक्सी उसकी इमेजिनेशन थी जिससे ओ नाराज हो जाती है इसलिए रिचाड़ उसे कहता है कि मैं तुम्हारी फिलिंग समझ सकता हूं तब ही कीकी को पता चलता है कि कल सुबह और संडेमो शहर पर पहुंच जाएंगे लेकिन उन्हें जूट बोलता है क्योंकि उन्हें इंसानी लेंग्वे समन नहीं आती थी जिसकी वज़े से हो दोनों उस पर विश्वाश कर लेते हैं उसके बाद सभी सो जाते हैं अगली सुबह कीकी उन्हें वहीं छोड़कर शो में जाने के लिए निकल जाता है लेकिन तभी ए प्रिटली के सेंट रिमो शेयर में आ गए थे जिसें गुसा होकर रिचर्ड वहां से उड़ जाता है तब ही ओल्गा रिचर्ड को समझाने कोशिश करती है कि तुम्हें अपने बारे में पता होना चाहिए क्योंकि तुम समंदर को पार करके अफ्रीका नहीं पहुंच सकते जिसें उन दोनों के बीच बैस हो जाती है इसलिए रिचर्ड वोल्गा को वहीं छोड़ कर चला जाता है तब ही ओल्गा का दोस्ट जो इसकी मेजिनेशन था वो गायब हो जाता है क्योंकि उसे नाराज हो गया है जिसें ओल्गा बहुत परिशान होकर उसे डूरने लगती है फिरा में दिखा जाता है कि सेंडी मोशेर की खुशूरत लेडी अपने पार्टनर के साशों के अंदर जाती है तब ही उसके पीछे की की भी जाने कोशिश करता है मगर उसे अंदर नहीं जाने दिया जाता क्योंकि सभी पक्षियों को चट पर बुलाया गया था इसलिए की की बड़ी मुश्किल से अच्छत पर जाता है जहांपर सभी पक्षियों अपना नाम सोंगाने के लिए रजिश्टर करवा रहे थे और वहीं रिचर्ट बगुले के घोसले में आकर उन्हें आवाज लगाता है मगर वहाँ पर कोई नहीं था जिससे वह बहुत उदास हो चुकी हो इसलिए अपने दोस्त को डूणने के लिए ओनलाइन हो जाती है उसे बहुत सारी फ्रेंड डिक्वेस्ट आई थी जिससे वह बहुत खुश होती है और ओनलाइन रेकर खुब एंज्जोई करती है वाए कि कि शो में सोंग आने के लिए त्यार हो चुका है तब ही पता चलता है कि रिचर्ट समंदर को पार करके अफरीगा के लिए उड़ान भर रहा है इसलिए उसे बचाने के लिए चाता है तब ही ओ देखता है कि ओल्लाइन खुब एंज्जोई कर रही है तो मदद के लिए उसके पास जाता है लेकिन उसकी नहीं सुनती इसलिए केबल निकालके ओल्गा को पिताता है कि हमें रिचर्ट को पचाना होगा क्योंकि ओसमंदर के रास्ते अफरिका जा रहा है मगर हो तेजहाओं के बीच नहीं उड़ सकता लेकिन उसके बातों पर विश्वाश नहीं करती फिर फीर की की कि उसे रिचर्ट को पचाने लिए के जहाज में बेटकर आसानी से अफरीका पहुंच सकते हैं लेकिन रिचर्ड उसकी बात नहीं मानता क्योंकि वो खुद को बोगुला समस्ता था इसलिए उस समुंदर में चलांग लगाता है जिसे उस समुंदर में गिरने लगता है इसलिए उसे बचाने के लिए ओलका और कीक कर आसानी से बादलों के उपर उड़ते हैं और बादलों का खुबसरत नजारा देखकर बहुत खुश होते हैं रात के वक्त उन्हें एरोप्लेन दिखाई देता है जिससे वो बचने कोशिश करते हैं मगर एरोप्लेन से टकराकर ओल्गा बेहोश हो जाती है इसलिए रिच करते हैं कि तुम ओल्गा की मदद कर सकते हो जिससे वो बच जाएगी तब यो और खुश में आकर खुद के पास ओले को मैसुस करती है और उससे बाते करने लग जाती है जिससे ऑंसे बहुत खुश होते हैं उसके बाद की की रिचरट को बताता है कि यह जा आज अफरीका जा रहा है जिसकी वज़िएस यहम बड़ी आसानीसे तुमारी फेमली के पास पहुंच जाएंगे और रिचरट को एशास हो चुका था क्यों बगउला नहीं है इसलिए वह कहता कि क्या मुझे मेरी फेमली अपना लेगी जिससपर किकी कहता कि अगर तुम्हारी फेमिली ने तुम्हें नहीं अपनाया तो तुम हमरे साथ रह सकते हो फिर हम देखते हैं कि सभी बगुले बहुत ठक चुके थे इसलिए उदूप कम होने तक बंजर जमीन पर रुक कर आराम करते हैं लेकिन उन्हें बहुत प्यास लगी थी तबी एक डग आकर उन्हें बताता कि इंसानों ने नदी पर बांध बना दिया है जिससे आंकी नदी का पानी सूख गया लेकिन तुम्हें टेंशन लेने कोई जुरत नहीं है क्योंकि मैं तुम्हें पानी गड़्डे के पास लेकर जा सकता हूं उसकी मदद नहीं लेना चाहता था इसलिए उसे मना कर गया एक पानी खोज लेंगे जिसकी वाज़े से में अपने डेट से कहता है कि आपको नंकी मदद लेनी चाहिए थी क्योंकि हमें बहुत प्यास लगी है तो क्लावडी जो से कहता है कि हमें खुद अपनी मदद करनी चाहिए क्योंकि बगुले किसी पर नीरबन नहीं रहते और मैं सब कुछ सब की बलाई के लिए कर रहा हूँ तभी मेक्स उन्हें बताता है कि आपने मेरे भाई को वहीं छोड़ कर अच्छा नहीं किया और उगुसा होकर वहाँ से चला जाता है इसलिए उसके डेट भी उसके पीछे जाते है लेकिन मेक्स एक सुरंग में गिर जाता है फिरा में दिखाय जाता है कि रिचाड और उसके दोस अफरीका के शहर में पहुँच जाते हैं जिससे हो बहुत खुश थे तभी उन्ने ओनलाइन कबुदर से पता चलता है कि मेक्स एक सुरंग के अंदर फस गया है इसलिए रिचाड उन्ने अपने साथ चलने के लिए कहता है क्योंकि उन्ने सुकी नदी का रास्ता मालूम नहीं था फिरो सबी मेक्स को बचाने के लिए निकल जाते हैं वहें क्लावडिज मेक्स को बचाने कोशिश कर रहे थे लेकिन उनका साइच बढ़ा होने की वज़े से वो सुरंग के अंदर नहीं पहुच पाते हैं तब ही वहाँ पर रिचाड अपने दोस्तों के साथ आकर उनसे मेक्स के बारे में पूचता है जिस पर वो बताते हैं कि मेक्स सुरंग के अंदर गिर गया है लेकिन मैं उससे सुरंग से नहीं निकाल पा रहा हूँ तब ही ओनलाइन कभुतर उन्हें बताते हैं कि सुरंग एक खतरनाक बिच्छु की है तो रिचाड मेक्स को बचाने के लिए अपने दोस्त के साथ सुरंग के अंदर चला जाता है जहां पहुचकर वो सभी मेक्स को डूनते हैं लेकिन कीकी वहाँ पर कंकाल को देखकर कभी डरा हुआ था फिरो अलग-अलग गुफाओं में मेक्स को डूनते है तब ही ओल्गा को बिच्छु मिलता है जिसे ओंखा जाती है रिचर्ड को मेक्स मिल जाता है जिस्वें एक दूसरे से मिलकर बहुत खुश होते है लेकिन कीकी को बहुत सारे कीड़े मिलते हैं जिससे ओंडर कर भागता है तब यहाँ पर जंगली बेंजर आकर रिचर्ड को खाने लगता है तो उसे बचाने के लिए किकी के सामने डांस करते हुए सोंग आता है तो बेंजर डांस की वज़े से नाचने लगता है तब यह रिचर्ड बच कर निकल जाता है और अपने दोस्तों किये था कि मेक्स को यहाँ से बचा कर जल्दी से बहां निकाल लो ताकि उसकी जान भच सके इसलिए और दोनों उससे अपने साल लेकर जाते हैं लेकिन रास्ता बंदोने की वज़े से मेक सुरंग को खोता हुआ अपने डेट को आवाज लगाता है जिससे हो तीनों बच जाते हैं लेकिन रिचर्ड अभी भी बेंजर से बचने कोशिश कर रह था तभी रिचर्ड अपनी चाला की से बेंजर से इस सुरंग को नश करवा देता है जिससे बेंजर मलबे के नीचे दब कर मर जाता है और रिचर्ड दूसी सुरंग के रास्तेओं खोतकर वहां से बाहर आ जाता है जिससे देखकर सभी बहुत खुश होते हैं तभी उसके देड उससे अपनी गलती की माफी मांगकर अपनी फेमिली में हमेशा के लिए शामिल कर देते हैं रिचर्ड सभी को अपने साथ ग्रेड लेप लेकर जाता है जिससे सभी बहुत खुश होते हैं और यहीं पर इस मूवी के एपी एंडिंग हो जाती है और गाइस मुझे उम्मीद है कि आप कोई वीडियो जरूर पसंद आई होगी इसलिए आप इस वीडियो का टेन के लाइक एम भी जल्दी पूरा कर देंगे और नीचे दिये गए सब स्काइब बटन को दबा कर पास वाले बेल आइकन को भी जरूर ओन कर ले ताई कि आप हमारी लेटेस्ट वीडियो सब से पहले देख सकें थैंक्स और ओचिंग